नमस्कार किसान भाइयों, आज का यह वीडियो उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जो किसान भाई गेहूं की खेती करते हैं। हमारे बहुत से किसान भाइयों को पता नहीं होता है कि गेहूं की फसल में कौन सा खाद डालना चाहिए जिससे कि गेहूं की कल्लों की संख्या बढ़े, जिससे कि गेहूं में जितने कल्लों की संख्या बढ़ेगी शुरुआती स्टेज में उतने ही उसमें दाने निकलेंगे। इसलिए आपको इस वीडियो में बताया जाएगा कि gehu me urea ke sath konsa khad डालना है। हमारे किसान भैया सिर्फ अधिकतर किसान भाई यही डालते हैं कि urea और डीएपी या बारह बत्तीस सोलह खाद या पोटास खाद। उनको पता यह नहीं रहता है कि गेहूं की फसल में किस पोषक तत्व की भी कमी होती है जिसके कारण गेहूं का सही तरह से उत्पादन नहीं हो पाता है। और जो किसान भाई बार बार एक ही खेत में गेहूं की बुआई करते हैं और उनके खेत में भी सही से उत्पादन नहीं निकल पाता है, तो उसके लिए कौन से खाद की कमी हो जाती है उस खेत में, तो सारी वीडियो के माध्यम से जानकारी मिलने वाली है। अगर आपने अभी तक वीडियो को एक लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर खेती-बाड़ी से रिलेटेड सारे वीडियो, लेटेस्ट वीडियो की जानकारी मिलती रहती है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, गेहूं की फसल में कल्लों की संख्या बढ़ाने के लिए आपको urea खाद या कौन से भी खाद हो, उसके साथ गेहूं में सबसे ज़्यादा जो कमी देखने को मिलती है वो जिंक की होती है। जिंक खाद से गेहूं की फसल में बहुत बड़ा फायदा होता है। जिंक खाद का प्रयोग करने से आपके खेत में गेहूं में कल्लों की संख्या को बढ़ावा देता है, गेहूं में हरापन लाता है और साथ में जो न्यूट्रिशन रहते हैं हमारे अन्य, उनको लेने में बहुत ही सहायता प्रदान करता है, जो कि फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटाश जो हमारे किसान भाई डालते हैं वो सारे ज़मीन से वो पौधा नहीं ले पाता है। तो जो आप जिंक डालते हो उससे वो उसका आसानी होती है न्यूट्रिशन लेने में। और गेहूं में सबसे बड़ा रोल निभाता है जिंक गेहूं में कल्लों की संख्या बढ़ाने में। जितने कल्लों का फूटा होगा उतने ही आपके गेहूं की पैदावार बढ़ेगी। तो आपको बता दें कि गेहूं में जिंक डालने का सही समय क्या है और कौन से जिंक का प्रयोग करना चाहिए। तो मार्केट में आपको जिंक दो तरह के मिल जाते हैं। एक जिंक सल्फेट होता है तैंतीस परसेंट वाला, इक्कीस परसेंट वाला, और एक चिलेटेड जिंक आता है जिसे ई डी टी ए जिंक भी कहते हैं। तो अब बात कर लेते हैं कौन से जिंक को कौन से अवस्था में गेहूं की फसल में देना है। गेहूं की फसल में जिंक डालने का सही समय अगर की बात करें तो आप ज़मीन से जिंक का प्रयोग करते हो तो आपको अपने गेहूं की फसल तीस से पैंतीस दिन की होती है, उससे पहले पहले देना है। अगर आपने गेहूं की बुआई के समय आप जिंक सल्फेट का प्रयोग कर लेते हो तो बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि जब आप जिंक की सल्फेट का प्रयोग आप बुआई के समय करते हो या जब पहली सिंचाई करते हो गेहूं में, यदि आप पलेवा करके खेती करते हो तो जब आप बीस से पच्चीस दिन में जब पहली सिंचाई करते हो उस समय भी आप urea के साथ जिंक सल्फेट को पाँच से छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो, या बुआई करते हो उस समय भी पाँच से छः किलो प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपने सूखे में बुआई की है और अगर आप पहली सिंचाई या दूसरी दूसरी सिंचाई करते हो उस समय आप यूरिया डालते हो, उसके साथ भी जिंक सल्फेट को डाल सकते हो पाँच से छः किलोग्राम प्रति एकड़। अगर आपकी गेहूं की फसल ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, तीस से पैंतीस दिन से अधिक या या तीस दिन की होती है, या आप स्प्रे के माध्यम से प्रयोग करना चाहते हो तो आपको चिलेटेड जिंक आता है जिसे जिंक ई कहते हैं। इसका प्रयोग आपको दो से तीन ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे के माध्यम से इसका प्रयोग करना है। अगर आपको चिलेटेड जिंक नहीं मिलता है और जिंक सल्फेट को अगर आप स्प्रे के माध्यम से प्रयोग करना चाहते हो तो इसमें आपको दो से तीन ग्राम जिंक सल्फेट की मात्रा लेनी है। साथ में इसमें आपको तीन से सात ग्राम, पाँच से सात ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से यूरिया भी लेना है और उसको गोल बनाकर इन दोनों का स्प्रे के माध्यम से प्रयोग करना है। अगर आप अपने खेत में गेहूं की फसल में जिंक का प्रयोग करते हो तो आपके गेहूं में कल्लों की संख्या भी बढ़ेगी और उत्पादन की बात करें तो जो हर साल से उत्पादन निकल रहा है उससे अधिक ही देखने को मिलेगा, ज़्यादा ही निकलेगा आपका उत्पादन। उत्पादन में कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आए तो अपने अन्य किसान भाइयों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करें। आपका महत्वपूर्ण समय देने के लिए धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले लेटेस्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।